Capital smart city overseas central में इस वक्त डेवलपमेंट की सूरत हाल क्या है?
इस वीडियो में आपको बेसिकली जो प्लॉट्स के साइजेस हैं और कितने प्लॉट्स ऐसे हैं डेवलप हो गए हैं और कितने प्लॉट ऐसे नॉन डेवलप हैं, प्लस ओवरऑल जो इसकी जोग्राफी है कि कितना किस एरिया में लोकेट करता है और इसका एक्सेस कितना डिस्टेंट है from the main M two motorway interchange और एम टू मोटरवे से कितना डिस्टेंस है इसका। बाकी इसके साथ साथ जो अम्यूनिटीज़ हैं जिसमें आपकी यूनिवर्सिटीज़ आती हैं, जिसमें आपका लीनियर पार्क के अंदर बनने वाला बॉयज़ कॉलेज है, गर्ल्स कॉलेज है, गर्ल्स स्कूल है या मिनी मार्केट है, जहाँ से आप डेली बेस की जो जितनी प्रोक्योरमेंट होती है घर की नीड्स की वो कर सकते हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं सेक्टर ए की। अभी सेक्टर ए को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। अब जो मैंने वीडियो जहाँ स्टार्ट किया वो लीनियर पार्क का लेफ्ट साइड वाला रोड था जिसका नाम था linear park road B, fifty feet wide उसकी विड्थ है और उसके राइट साइड वाला जो एरिया है उस पर लीनियर पार्क रोड ए है। अब ये जो दोनों पार्क रोड्स हैं इनके लेफ्ट साइड वाले जो प्लॉट्स हैं उनमें आपकी सबसे पहले आपकी रोड स्ट्रीट नंबर सिक्स आती है, स्ट्रीट सेवन है, स्ट्रीट एट है, उसके साथ साथ यहाँ पे सेक्टर ए रोड है, सिक्सटी फीट वाइड उसकी विड्थ बनती है जहाँ पे दो कनाल के प्लॉट्स बनते हैं। उसके साथ उसकी बैक पे वन कनाल के प्लॉट्स हैं और फिर यहाँ पे दोबारा आगे जाके वन और टू कनाल के प्लॉट्स बनते हैं। इनिशियल जो आपको ये एरिया नज़र आ रहा है जहाँ से लेफ्ट साइड पे मेन रोड और जहाँ पे पहली प्लॉटिंग स्टार्ट हो रही है उसके दरमियान जो एरिया उसका नाम बनता है कमर्शियल रोड टू और यहाँ पे चार Marla के कमर्शियल प्लॉट्स हैं और इसके सामने वाली साइड पे यानी कि मेन रोड फेसिंग प्लॉट आठ Marla कमर्शियल प्लॉट्स हैं। अब बात की जाए यहाँ पे डेवलपमेंट की, फर्स्ट ऑफ ऑल साइजेस की बात हो गई, यहाँ पे किन साइज़ के प्लॉट्स हैं। डेवलपमेंट में देखें तो सबसे पहले कि कितना एरिया डेवलप्ड है, कितना एरिया भी नॉन डेवलप्ड है। इसमें जो शुरू की पांच स्ट्रीट्स हैं सेक्टर ए की, जैसे मैं स्ट्रीट वन से लेकर स्ट्रीट फाइव है, इसके अलावा लेन टू और लेन वन आता है, वो एरिया सारा डेवलप्ड है, सारा पोजेशनेबल है। वहाँ पे मुकम्मल कारपेटिंग भी हो चुकी है और अभी मैं सेकंड पार्ट में दिखाऊंगा भी आपको कि वहाँ पे प्रॉपरली घरों की कंस्ट्रक्शन भी स्टार्ट हो गई है। अब जहाँ पे स्ट्रीट सिक्स ऑनवर्ड्स एरिया बनता है, ये सारा का सारा एरिया है जो डेवलप्ड तो है, प्रिक्योर्ड तो है, बट अभी तक यहाँ पे किसी तरह की वो कंस्ट्रक्शन जो है उसकी स्टार्ट नहीं हुई, ना सोसाइटी की तरफ से ना इटसेल्फ इंडिविजुअल की तरफ से। सोसाइटी की तरफ से जैसे रोड नेटवर्क होता है उसकी कारपेटिंग करना, फुटपाथ का इंस्टॉलेशन, स्ट्रीट लाइट्स का लगना, इस तरह की जो कम्युनिटीज़ हैं, और जो मेंबर्स की तरफ से है वो है यहाँ पे प्रॉपरली अपने घरों की कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करना। दोनों चीज़ें अभी तक यहाँ पे फिजिबल नहीं है, एग्जिस्ट नहीं करती। ऑपोजिट साइड पे जो स्ट्रीट वन से लेकर स्ट्रीट फाइव तक एरिया है वहाँ पे तमाम काम जो है ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं। वहाँ पे स्ट्रीट की कारपेटिंग भी हो चुकी है, फुटपाथ भी लग चुके हैं, स्ट्रीट लाइट्स भी लग चुकी हैं और बाकी तमाम काम भी हो चुके हैं। अभी जो एरिया आपको स्क्रीन में नजर आ रहा है, पीछे आपको एक कंस्ट्रक्शन के बैकग्राउंड में बिल्डिंग नजर आ रही होगी जो स्टार्ट हो रही है। ये बेसिकली बॉयज़ कॉलेज है, स्कूल एंड कॉलेज, और इसमें इसका साइज सिक्स कनाल और ये लीनियर पार्क के दरमियान में दो बॉयज़, एक बॉयज़ स्कूल एंड कॉलेज और दूसरा girls school and college exist करते हैं। दूसरा जो है वो सेक्टर डी और सेक्टर ई के दरमियान में है। तो जो भी मेंबर्स Overseas Central में रहते होंगे तो वो लीनियर पार्क के थ्रू ईजिली, लीनियर पार्क जो है वो थ्री साइड थ्री लेन रोड है, दोनों साइडों पर सेंटर में पार्क है, इसी से जाके एक्सेस लेके आप वहाँ पे कनेक्टिविटी ले सकते हैं गर्ल्स कॉलेज के साथ भी और बॉयज़ कॉलेज के साथ भी। जिस तरह मेंबर वहाँ पे ई सेक्टर में रहते होंगे, डी सेक्टर में रहते होंगे, एफ सेक्टर में रहते होंगे, उनके लिए लीनियर पार्क के थ्रू यहाँ पे बॉयज़ कॉलेज तक एक्सेस होगी और यहाँ से वहाँ तक की गर्ल्स कॉलेज तक की एक्सेस होगी। अब बात करें जी सेकंड पार्ट की, जो इस लीनियर पार्क के ऑपोजिट साइड पे जो स्ट्रीट वन से लेके स्ट्रीट फाइव तक एरिया बनता है।
अगर हम बात करें उसमें तो राइट now जो फुटेज आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये बनती है लेन टू की फुटेज, और लेन टू पे जितना एरिया है सारा का सारा एरिया अभी आपके सामने है कि मुकम्मल वहाँ पे कारपेटिंग हो चुकी है और वहाँ पे किसी किस्म का कोई ऐसा काम नहीं रहता कि जिसके बाद मेंबर कहें यार कि प्लॉट डेवलप होगा तो हम कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करेंगे। राइट now वहाँ पे जितने डेवलपमेंट रिलेटेड काम है वो ऑलरेडी मुकम्मल किए जा चुके हैं। इवन को इवन दो जो ब्लॉक के अंदर हॉर्टिकल्चर काम होता है और इनिशियल जो आपके फुटपाथ वगैरह लगते हैं वो भी इंस्टॉल हो चुके हैं। तो सेक्टर ए आप कह तो पूरा ही डेवलप सकते हैं, बट टेक्निकली सेक्टर ए का सिर्फ हाफ सेक्टर ऐसा है जो मुकम्मल डेवलप्ड है और हाफ सेक्टर ऐसा है जो अभी तक अंडर डेवलपमेंट है, जो अगले छः माह से आठ माह के अंदर कंप्लीट हो जाएगा। अभी जो एरिया डेवलप्ड है ये वाला एरिया लैंड का देखा जाए तो लैंड ये पहले भी बिल्कुल स्ट्रेट थी, इसमें ऐसा को फिलिंग वाला पार्ट नहीं था। राइट साइड पे स्ट्रीट सिक्स ऑनवर्ड जो एरिया बनता है वहाँ पे मोस्टली पार्ट ऐसा था जहाँ पे सोसाइटी की तरफ से डिप्रेशन थी और उसको बाद में फिल करके अभी तक डेवलपमेंट की जा रही है, कॉम्पैक्ट किया जा रहा है। तो लैंड की सूरत हाल के लिहाज से ये दो एरिया बनते हैं। जब मैं घरों की बात करता हूँ मैं जूम करके दिखाता हूँ कि ये जो घर कंस्ट्रक्ट हो रहे हैं इस वक्त ये सारे के सारे घर जो है मेरे हाल में इसकी स्ट्रीट बनती है I guess four बनती है, स्ट्रीट थ्री या स्ट्रीट फोर बनती है जहाँ पे कंस्ट्रक्शन हो रही है। मैं लेटेस्ट स्टेज पे वेरीफाई कर दूंगा कि जहाँ पे कंस्ट्रक्शन हो रही है। अभी ये जो घर बन रहे हैं सोसाइटी की तरफ से इटसेल्फ विलास बनाए जा रहे हैं, ये मेंबर्स की तरफ से नहीं है। जिन मेंबर्स के पास यहाँ पे प्लॉट्स हैं उन्होंने अब तक पोजेशन तो अप्लाई नहीं किया, जिन्होंने किया है मेरा ख्याल है वहाँ पे उस एरिया में पोजेशन नहीं है। जैसे सेक्टर डी है वहाँ पे लोग घर बनाना चाहते हैं लेकिन वहाँ पोजेशन नहीं है, और जो एरिया डेवलप है मेरे ख्याल में यहाँ पे अभी तक किसी ने पोजेशन अप्लाई नहीं किया। ऑपोजिट एंड पे देखें, अगर मोटरवे की परली तरफ देखें तो आपको overseas prime टू की प्रीमिसेस मिलती हैं जो overseas central के ऑपोजिट बनती हैं। overseas prime टू के राइट साइड पे आपका ओवरसीज़ वेस्ट आता है और लेफ्ट साइड पे एग्जीक्यूटिव वेस्ट आता है, और यहीं पे D H A Gandhara city की बैक साइड पे इसके लैंड स्टार्ट हो जाती है। तो D H A Gandhara city के जितने मेम्बरान होंगे उन्होंने भी overseas prime टू को क्रॉस करके जाना होगा। Again back to the topic of sectors overseas central sector A. Sector A के अंदर आपने जो स्ट्रीट्स अभी देख रहे हैं street one, street two, street three और स्ट्रीट फोर की एरियल फुटेज है, जिसमें आपको जिन मेंबर्स के यहाँ प्लॉट्स हैं उनको डेफिनेटली आइडिया होगा। लेन वन की भी जिनके मेंबर्स के यहाँ प्लॉट हैं उनको आइडिया होगा कि इस वक्त जो स्टेटस है उनके प्लॉट का आज की डेट में कहाँ पे स्टैंड करता है। तो ये वीडियो जो थी फॉलोअप वीडियो थी जिस तरह हम सीरीज़ पहले बनाते हैं, तो ये नवंबर सेवन्थ की है। तो आपको इस हद तक आइडिया होगा कि अभी तक नवंबर के महीने तक सोसाइटी में ओवरऑल डेवलपमेंट जो है वो कहाँ पे स्टैंड करती है। तो अभी तक वहाँ पे सोसाइटी की तरफ से जो आपको पूरा देखें अक्रॉस the board तो सिर्फ मिट्टी के टेले और कुछ गलियाँ कटती हुई नज़र आ रही हैं, बट उस तरह से डेवलपमेंट जैसे ओवरसीज़ ईस्ट में है, जैसे overseas prime वन में है, उस तरह से डेवलपमेंट यहाँ पे नहीं हुई। उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में ये डेवलपमेंट ज़्यादा तेज़ी से होगी। अब बात करते हैं जो मेन इसकी सेक्टर ए के साथ कनेक्टिविटी रूट्स हैं उनकी। सेक्टर को बेसिकली दो रोड कनेक्ट करते हैं, इसको 400ft road भी कनेक्ट करता है और इसके साथ साथ ये रिंग रोड भी कनेक्ट करता है, इसको रिंग रोड वेस्ट कहते हैं। और ये जो रोड है ये सीधा जाके इंटरचेंज के साथ कनेक्टिविटी प्रोवाइड करेगा, यानी इंटरचेंज के ऊपर जो लूप बनती है जहाँ से आप इस तरफ मुड़ते हैं सेंट्रल की तरफ, ये उसके साथ कनेक्ट करेगा। ये वाला जो रोड है ये सेक्टर बी तक पहुंच चुका है, उससे आगे जो है लिटिगेटेड पार्ट है और इस रोड में हर तरफ सोसाइटी ने एक सेंट्रल लेन रखी है बीआरटी लेन, यानी कि इंटरचेंज से लेके किसी भी जगह तक अगर आपने कनेक्ट करना होगा तो सोसाइटी ने किसी भी सेक्टर किसी ब्लॉक में जाना होगा तो सोसाइटी ने हर सेक्टर हर ब्लॉक के अंदर वहाँ पे ऐसे डेफिनेटली प्लॉट्स रखे हुए हैं कि जहाँ ऐसी एरियाज़ रखे हुए हैं कि जहाँ से आप बस के थ्रू रैपिड कनेक्टिविटी ले सकते हैं।
राइट नाउ अगर सेक्टर बी की बात करें, सेक्टर बी में मोस्टली एरिया ऐसा है जो अभी तक पोजेशनेबल नहीं हुआ, लेकिन सेक्टर बी में लिटिगेशन का जो आंसर है वो बिल्कुल ना होने के बराबर है। बल्कि थोड़े से पार्ट पे मैं वो वीडियो में एक्सप्लेन भी कर दूंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल स्टार्ट करते हैं। अच्छा, मैं बता दूं इसमें, इसमें आठ स्ट्रीट्स हैं और इसमें पाँच लेन्स हैं, यानी आठ इसमें वर्टिकल स्ट्रीट्स हैं और चार पाँच इसमें हॉरिजॉन्टल लेन्स हैं। ये जो एरिया आपको नज़र आ रहा है, ये जो ब्रिज एक, एक ब्रिज बन रहा है और एक इसके नीचे ब्रिज है, इसकी मैं पुराने फुटेज भी ऐड कर दूंगा, ये आपको नज़र आ रहा होगा। ये दोनों ब्रिजेस जो हैं ये लीनियर पार्क के ऊपर हैं, ठीक है। इस तरह से ये ब्रिज कंप्लीट है, एक साइड से दूसरी साइड से इस ब्रिज पे फाइनल, फाइनल जो काम है वो हो रहा है। और अब चलते हैं जी सेक्टर बी के स्टार्ट से। अब ये जो शुरू में स्ट्रीट वन की प्रीमिसेस आती हैं सारी दो कनाल की हैं। ये सारा एरिया जो है दो कनाल की प्रीमिसेस में आता है। इस तरफ आ, ये नहीं कह सकते कि फिलिंग हुई है, बट ये वाला जो एरिया काफ़ी हद तक ना आ, वो कटिंग वाला एरिया नहीं है। जो कटिंग वाला एरिया वो स्ट्रीट सेवन एट वाली साइड आती है, जो ये वाली साइड है। मैं आगे जाके एक्सप्लेन करता हूँ। अब इस लीनियर पार्क से अगर आप लेफ्ट मुड़ते हैं, ये लीनियर पार्क की मैं प्रीमिसेस के बिल्कुल ऊपर ड्रोन फ्लाई कर रहा हूँ, और इस तरफ जाते हैं, ये आपका स्ट्रीट वन की प्रीमिसेस स्टार्ट होती हैं। ये ट्रक्स आप जो काम करते नज़र आ रहे हैं स्ट्रीट फोर फाइव पे काम करते नज़र आ रहे हैं। अच्छा जी, पहले चलते हैं स्ट्रीट। ये, ये जो एक आपको लाइन कच्ची सी ड्रॉ नज़र आ रही है, बेसिकली भी डेवलप तो नहीं हुआ था, तो इसमें कोई स्ट्रीट को ब्लैक टॉप तो नहीं किया गया। ये स्ट्रीट टू है। स्ट्रीट वन का जो फ्रंट है वो यहाँ बनता है इस एरिए में। ये एरिया भी फिलिंग होनी है यहाँ पे, इस एरिया में ना, इस एरिया में काफ़ी फिलिंग होनी है। जो दो कनाल के प्लॉट्स हैं मोस्ट प्रॉब्ली यहाँ पे किसी ने लिए नहीं होंगे या किसी को मिले नहीं होंगे, लेकिन ये सारा एरिया तकरीबन दो कनाल का वो फिलिंग वाले एरिया में आता है। स्ट्रीट टू की अगर बात करें, स्ट्रीट टू का ये प्लान बनता है, यहाँ से ये स्ट्रीट टू है जिसका आपको रोड का एक पार्ट नजर आ रहा है कि यार ये यहाँ से स्ट्रीट निकलेगी, फिर स्ट्रीट थ्री, फिर आगे स्ट्रीट फोर एंड स्ट्रीट फाइव की प्रीमिसेस। इसके बाद लेफ्ट साइड पे यहाँ जो ये एरिया आपको नज़र आ रहा है कि जहाँ पे कटिंग हो रही है, जहाँ पे ट्रक्स अभी मूव कर रही है, स्ट्रीट वन के साथ ही आगे एडजस्टेंट है। ये जो एरिया नज़र आ रहा है इसमें सर्टन पार्ट है जिस पे आप लिटिगेशन कह सकते हैं कि इस एरिया में स्ट्रीट सेवन एट में यहाँ पे जो कनेक्टिविटी है, याद रहे कि ये रोड है ये सेक्टर बी तक मुकम्मल पहुँच चुकी है। जो बैक साइड से रिंग रोड आती है, इधर से आपको बैक साइड से ये खैरी मरोत रेंज का व्यू भी मिलता है और साथ ही आपको नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी का जो कैंपस है इसके तकरीबन आठ फ्लोर्स बन चुके हैं, उसकी बिल्डिंग भी नज़र आती है। और ये जो आर वन रोड है, जिन मेंबर्स के फोर Marla एंड एट Marla Commercial Plots हैं सेक्टर बी में, उन मेंबर्स के लिए अच्छी खबर ये है कि उनके प्लॉट के सामने जो रोड है वो बन चुके हैं। अलबत्ता जो प्लॉट जहाँ पे प्लॉट्स बनने हैं उनकी पार्किंग बननी है, आई थिंक यहाँ पे सिक्सटी एट फीट की पार्किंग है, वो वाला एरिया ये ब्रिज से ऑनवर्ड्स। याद रहिए ये ब्रिज से स्टार्ट होता है। ये सेक्टर बी की निशानी है, अगर आप सेक्टर ए से आ रहे हैं तो दोनों साइडों से ब्रिज है, एक साइड यहाँ पे ब्रिज है और दूसरी साइड पे यहाँ पे ब्रिज है, जो मैं वीडियो के स्टार्ट में दिखाया था आपको। तो ये जो सेंटर में एरिया बनता है दो ब्रिजेस के दरमियान में, ये सारा सेक्टर बी का एरिया बनता है और यहाँ पे सेक्टर बी ख़त्म होता है। ये जो आपको ये ये ट्रक आता हुआ नज़र आ रहा है, ये सेक्टर डी का डिवाइडर है और ये वाला एरिया बनता है जिस पे जहाँ पे पहाड़ी है, ये स्ट्रीट सेवन एट का एरिया बनता है। I don't think so यहाँ पे लिटिगेशन होगी, बट कुछ कहा नहीं जा सकता क्योंकि सोसाइटी ने अभी तक इस लैंड को छेड़ा नहीं है। तो टिल द टाइम उसको सोसाइटी डेवलप करना स्टार्ट नहीं करती तो विल कंसिडर इट कि ये लिटिगेशन है, अभी तक क्लियर नहीं हुआ। विल कंसिडर इट कि ये लैंड एक्वायर्ड है क्योंकि इसके चारों तरफ लैंड एक्वायर्ड है, यानी कि ये आप देख लें सारी स्ट्रीट्स जितनी हैं, ये सारी स्ट्रीट ब्राउन है, इसकी बैक साइड पे रोड निकला हुआ है, इस तरफ सारा एरिया ब्राउन हुआ हुआ है। तो ये जो सर्टन पार्ट ये वाला बनता है ना, इस पर थोड़ी सी कन्फ्यूजन है। तो with the passage of time hardly को पाँच महीने की छः महीने की बात है, ये सारी कन्फ्यूजन भी क्लियर हो जाएगी। अब चलते हैं जी ओवरऑल सेक्टर डी के थ्री सिक्सटी सेक्टर बी के थ्री सिक्सटी डिग्री व्यू में देखते हैं कि ओवरऑल सेक्टर बी की लोकेशन कैसी है, इसकी एलिवेशन कैसी है, एंड फ्यूचर में अगर आप यहाँ पे घर बनाते हैं तो उस लिहाज से आपको यहाँ पे किस तरह की फिजिबिलिटीज़ मिलती हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बात करूँ कि अगर हम स्टार्ट करें starting from lane one, lane one का जो एरिया बनता है यहाँ पे प्लॉट नंबर एक से प्लॉट नंबर दस तक बनता है, स्ट्रीट वन सॉरी वन से लेकर प्लॉट नंबर टेन, और इसी प्लॉट वन से प्लॉट टेन पे आपको सिर्फ दो कनाल के प्लॉट्स मिलते हैं। उससे आगे सात प्लॉट और हैं इसी स्ट्रीट इसी स्ट्रीट पे, और इन प्लॉटों के साथ आपको दस दस प्लॉट और हैं सॉरी दो कनाल के, तो टोटल यहाँ पे बीस प्लॉट बनते हैं शुरू में स्ट्रीट वन के ऊपर। ये जो एरिया आपको नज़र आ रहा है सारा लेफ्ट साइड पे, ये सारा स्ट्रीट वन के प्रीमिसेस हैं। उसके बाद अगर स्ट्रीट टू की अगर बात करें तो स्ट्रीट टू पे जो प्लॉट्स बनते हैं बैक साइड पे, वो प्लॉट वन से लेकर प्लॉट नंबर सेवनटीन है और वो सिर्फ वन कनाल के प्लॉट्स हैं, जो एग्जैक्ट आपको भी स्क्रीन पर नजर आ रहा है। ये स्ट्रीट टू बनती है और इसको स्ट्रीट टू पे एक साइड पे आगे डिवाइड हो जाती है मुख्तलिफ स्ट्रीट्स में, स्ट्रीट थ्री में और स्ट्रीट फोर में, और आगे जाके लेन नंबर टू में। Street two, street three, street four की अगर बात करें तो इन तीनों स्ट्रीट्स पे अभी आज की डेट में पार्शली काम हुआ हुआ है, आधी आधी स्ट्रीट पे काम हुआ हुआ है और आधी आधी स्ट्रीट पे आगे जाके ये वाला पार्ट स्टार्ट हो जाता है, लिटिगेशन स्टार्ट हो जाती है। मैं ड्रोन की हाइट थोड़ी सी कम कर लूँगी, बहुत ज़्यादा हाइट पर उड़ाना, अराउंड फोर हंड्रेड फीट हाइट है, क्योंकि इसमें लग रहा है ब्लॉक बहुत छोटा सा है, तो इसमें बहुत ज़्यादा प्लॉट्स हैं ऑफकोर्स कनाल के, तो इतना छोटा ब्लॉक भी नहीं है। Just because of the height of the drone वो इतना कम लग रहा है, लेकिन मैं उसकी हाइट ज़रा एलिवेशन कम कर लेता हूँ ताकि आप मेंबर्स को काफ़ी हद तक क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिल सके। और ट्रक्स पीछे मूव करते हुए नजर आ रहे हैं और सेक्टर डी वाली साइड से आ रहे हैं। सेक्टर डी से भी साथ जो एडजस्टेंट है जहाँ पे रिंग रोड बनी है उस एरिया में थोड़ा बहुत काम अभी है शुरू हुआ है। मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट किसी वीडियो में ना उस पर भी एक्सप्लेन कर दूंगा। यह अब आ गया स्ट्रीट नंबर टू और लेन नंबर टू पे, और इसके साथ साथ एडजस्टेंट जो प्लॉट्स हैं इस तरफ जो प्लॉट्स बनते हैं सारे ये बनते हैं street four, street three, street four के प्लॉट्स, ये वाले प्लॉट्स।
और एंड पे जाके ऊपर जाके स्ट्रीट फाइव की प्रीमिसेस आती हैं। याद रहे कि इन अभी यहाँ पे स्ट्रीट्स की कटिंग होनी है, यानी कि जो वर्टिकल स्ट्रीट्स हैं वो तो बन गई हैं स्ट्रीट थ्री और फोर, और बाकी जो स्ट्रीट्स हैं उनकी भी कटिंग होनी है। आपको नज़र आ रहा होगा। एक और मैं चीज़ एक्सप्लेन करता हूँ कि सेक्टर बी लिविंग के पॉइंट ऑफ व्यू से क्यों अच्छा है। सेक्टर बी लिविंग के पॉइंट ऑफ व्यू से इसलिए अच्छा है कि सेक्टर बी में आपको कटिंग का एरिया ज़्यादा मिलता है। मास दो कनाल के प्लॉट्स में, कनाल के मोस्टली प्लॉट ऐसे हैं तो अच्छे एलिवेटेड एरिया में आते हैं। हाँ, उसमें क्योंकि आप खैर अभी ऐसे इस्लामाबाद पिंडी की ट्रेन में बैठे हुए हैं कि जहाँ पे फिलिंग का पार्ट भी शामिल होता है और उस तरह की चीज़ें भी होती हैं। ज़ाहिर सी बात है क्योंकि यहाँ पे ना खड्डे भी होते हैं और पहाड़ियाँ भी होती हैं, लेकिन इन जनरल सेक्टर बी में आपको जहाँ भी देखेंगे तो ये मशीनें जो है वो ये पहाड़ियाँ काटती हुई नज़र आ रही हैं। इस तरफ देख लें या इन स्ट्रीट्स पे देख लें जहाँ पे सेवन एट वाली स्ट्रीट्स आती हैं, तो आपको आइडिया हो रहा होगा। अभी भी ड्रोन बहुत हाइट पर टू हंड्रेड फीट की। तो ये जो स्ट्रीट्स बनती हैं इस तरफ देख लें, काफ़ी ज़्यादा एलिवेटेड एरिया है और अभी सारे एरिए में सोसाइटी ने इस एरिया में कटिंग करनी है और इस एरिया में बाकी जो है ब्लॉक का काम। तो मैं लैंड की अगर बात करूँ लैंड प्रोक्योरमेंट की, तो लेट्स कंसिडर कि हंड्रेड परसेंट लैंड प्रोक्योर्ड है। इवन दो कुछ पार्ट ऐसा है जो जहाँ पे काम बिल्कुल नहीं स्टार्ट हुआ। और अगर हम बात करें डेवलपमेंट के स्टेटस की, तो इस वक्त आपको ब्लॉक में अगर मशीनरीज काउंट कर सकते हैं तो आपके सामने एक फ्रेम में मैं जूम आउट कर देता हूँ और हाइट दे देता हूँ ताकि मज़ीद आपको हाईलाइट हो सके कि इस ब्लॉक में सिर्फ डेवलपमेंट का स्टैंडर्ड क्या है और क्या स्टेटस है। अभी ज़ाहिर सी बात है मुकम्मल तो डेवलपमेंट होने में इसको साल डेढ़ साल लग जाएगा। अच्छा, जल्दी बस स्ट्रीट का ज़रा मोटा मोटा डिस्कस कर लें। फर्स्ट ऑफ ऑल ये आपके आगे स्ट्रीट नंबर वन पुल के बिल्कुल साथ, यहाँ पे दो दो कनाल के प्लॉट्स हैं सारे, इस तरफ सारे दो दो कनाल के प्लॉट्स हैं और दस प्लॉट शुरू में, दस प्लॉट आगे जाके आते हैं दो कनाल के, ठीक है। ये बैक साइड पे स्ट्रीट नंबर टू आ गया, इस पे सारे दो कनाल की बैक पे सारे वन कनाल के प्लॉट्स हैं। ये स्ट्रीट टू की प्रीमिसेस बनती हैं सारी। और सेंटर में जो ये वाली लेन आपको नज़र आ रही है, ये लेन है, लेन नंबर टू। अच्छा, ये स्ट्रीट टू आ गई, सारे वन कनाल के प्लॉट्स हैं। इसके अपोजिट साइड पे भी सारे वन कनाल के प्लॉट हैं, जहाँ पे आपको मशीन काम करती हुई नज़र आ रही है, ये वाली, ये भी सारे वन कनाल के प्लॉट्स हैं, ठीक है। इस तरफ चलते हैं आगे। ये वर्टिकली जो आपको ये वाली मशीन नज़र आ रही है स्ट्रीट नंबर थ्री पे है और बाकी lane number two, sorry lane number three पे, और ये आगे स्ट्रीट फाइव तक है। जो लास्ट पार्ट है यहाँ पे स्ट्रीट फाइव ख़त्म होती है, तो जहाँ भी ये डंपर मिट्टी डंप कर रहा है, यानी ये फिलिंग वाला एरिया बनता है, जिन मेंबर्स के यहाँ प्लॉट है वो खुद देख सकते हैं। तो ये स्ट्रीट फाइव के प्रीमिसेस हैं और इस तरफ से street six, street seven, street eight, ये सारा एरिया नॉन डेवलप है, अभी तक छेड़ा भी नहीं है इसको। तो जब इस पर डेवलपमेंट स्टार्ट होगी तो तब इंशाल्लाह इसमें क्लियरिटी क्लैरिफाई कर पाएंगे क्या साइड बनती है। ये साइड देखें, ये रिंग रोड वाली साइड से आती है, मैं मजीद आके उस तरफ से जाकर दिखा देता हूँ।
ये जो आर वन रोड वाली साइड पे स्ट्रीट्स बनती हैं, इस एरिया में क्या था कि सर्टन पार्ट पे कन्फ्यूजन है कि लिटिगेशन है या नहीं। ये स्ट्रीट सिक्स वाली साइड बनती है जो सेक्टर डी और सेक्टर बी को डिवाइड करती है स्ट्रीट, उस स्ट्रीट की बात करता हूँ। बट लेट्स कंसिडर कि यहाँ पर लिटिगेशन नहीं है, क्योंकि यहाँ पे मशीनरी कुछ हद तक ने ब्राउनिंग की हुई है। अब इस एरिया में सारा कटिंग होना बाकी है और ये जो पुल आपको नज़र आ रहा है इसके साथ यहाँ पे प्लॉट नंबर वन टू थ्री है स्ट्रीट वन का, दो कनाल के प्लॉट्स बनते हैं और ये मेन रोड के साथ सारे कमर्शियल प्लॉट्स हैं। ये सेक्टर बी का जहाँ तक रोड है अभी तक बन चुके हैं, ये सारे यहाँ पे फ्रंट पे आठ मरला और बैक पे चार मरला कमर्शियल फेसिंग प्लॉट बनते हैं। सेक्टर सी की ओवरऑल 360 डिग्री में डेवलपमेंट एक्सप्लेन करूँगा कि इस वक्त कितनी डेवलपमेंट हो चुकी है और कितनी डेवलपमेंट बाकी है। वैसे बताने की जरूरत नहीं है, इन जनरल आसान अल्फाज के लिए अभी तक यहाँ पे एक प्लॉट का पोजीशन भी अवेलेबल नहीं है। बट हम डिस्कस करेंगे ओवरऑल के स्ट्रीट्स कहाँ पे आती हैं, overall layout plan. Sector B की भी यही सूरत हाल थी, लेकिन अब सेक्टर बी जो है आप लास्ट वीडियो अगर आप इस तरह से देखें इसके अपोजिट साइड पे, तो ये सेक्टर बी की जो प्रीमिसेस हैं ये काफ़ी हद तक जो है वो शेप में आ चुकी हैं। नॉट दैट फॉर्म के बिल्कुल डेवलप हो गई हैं, बट किसी हद तक जो है वो शेप में आ चुकी हैं। इस तरह सेक्टर सी है। सेक्टर सी की स्टार्ट से बात करते हैं। टोटल इसमें अगर देखें छः लेन्स हैं, छः स्ट्रीट्स हैं और इसमें सिर्फ कनाल के प्लॉट्स हैं। मैं थोड़ा सा वाइड एंगल से आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये सेक्टर सी की प्रीमिसेस यहाँ से स्टार्ट होती हैं, जहाँ आपको मशीन्स काम करती हुई नज़र आ रही हैं। ये सेक्टर सी की प्रीमिसेस का स्टार्टिंग पॉइंट है। इसके बाद ये जो आपको एरिया नज़र आ रहा है, यहाँ पे कुछ एक वाटर बॉडी भी है इस तरफ। ये सारा एरिया जो है ये भी सोसाइटी की तरफ से इस पे कमर्शियल प्लॉट जो है वो एक मरकज़ बनाया गया। पहले मैप पे यहाँ पे साढ़े तीन सौ फुट का रोड था, अब इस रोड को रिवाइज़ कर दिया गया, अभी वहाँ पे कमर्शियल प्लॉट्स बना दिए गए हैं। तो वो कमर्शियल प्लॉट जो है वो इस तरफ आते हैं आपके। ये इनकी कनेक्टिविटी आगे चार सौ फुट रोड के साथ भी है और यहाँ पे एक बहुत बड़ा पार्क भी आता है, क्योंकि ये वाली लैंड जो है सारा एरिया जो है वो दरिया जो सिल रिवर का आउटफ्लो है वो गुजरता है यहाँ से। तो ये एरिया ज़ाहिर सी बात है यहाँ पे कुछ कंस्ट्रक्शन हो सकता था, सोसाइटी ने यहाँ पे पार्क्स बना के दे दिए हैं। ये जो ब्रिज आपको नज़र आ रहा है ये बेसिकली लीनियर पार्क वाले दो ब्रिजेज हैं। ये इस तरफ से सेक्टर ई वाली साइड से आप आते हैं और इसके इस तरफ सारा एरिया सेक्टर ए का आता है। सेक्टर सी से आगे अगर आप क्रॉस करते हैं तो सेक्टर ए में इस वक्त जो है वो दो बल्कि ज़्यादा घरों पे तीन घर अपेरेंटली लग रहे थे, लेकिन ज़्यादा घर हैं जिन पे काम हो रहा है, उससे बाद में बात करेंगे। सेक्टर ई पे आते हैं और सेक्टर सी पे। फर्स्ट ऑफ ऑल ये वो बड़े पार्क एरिया आ गया जो साढ़े तीन सौ फुट रोड के साथ है। उसके साथ यहाँ पे एक मरकज़ बन रहा है इस वाले एरिए में, जो सोसाइटी ने चार मरला आठ मरला छः मरला कमर्शियल का कन्वर्ट कर दिए। पहले यहाँ साढ़े तीन सौ फुट रोड था और ये वाला सारी टेरिटरी जो है ये आपकी सेक्टर सी की प्रीमिसेस बनती हैं। अब इन जनरल देखें प्लॉट का, किसी प्लॉट का क्या पोजीशन अवेलेबल है, तो ओवरऑल पोजीशन तो किसी प्लॉट का अवेलेबल नहीं है।
लेकिन ये सेक्टर सी में जो कनाल के प्लॉट्स हैं स्पेसिफिकली अगर मैं देख लीनियर पार्क रोड है, उसके लीनियर पार्क रोड को जो फेसिंग प्लॉट्स हैं कुछ, वो वाले प्लॉट्स अच्छे हैं, उनकी लैंड बहुत अच्छी है। उसके अलावा जो आता है आपका लेन नंबर थ्री, उसकी लैंड बहुत अच्छी है। पीछे जहाँ पे आपका आता है ना लेन नंबर फाइव, लेन नंबर सिक्स, इस तरफ जो है वो काफ़ी डिप्रेशन है, जिसके दोनों साइड में पार्क है। ये सारा एरिया दरिया के साथ वाली ज़मीन और इस सारे एरिया को सोसाइटी ने फिलिंग करनी है। ये जो आपको पहाड़ी सी नज़र आ रही है, पहाड़ी वाला एरिया जो बनता है ये सेक्टर सी का, वो वाली प्रीमिसेस बनती है, सेंटर पॉइंट बनता है स्ट्रीट फोर का, फाइव का और सिक्स का। ये कॉर्नर्स वाले जो प्लॉट होंगे ये दोनों स्लोप पे आ जाएंगे, इस एंड के भी कॉर्नर और राइट हैंड के भी कॉर्नर, और सेंटर वाला जो एरिया बनता होगा वो बिल्कुल हाइट एरिया बनता है, जो कि स्ट्रीट की मिडल एरिया बनता है। उससे आगे फिर आगे स्ट्रीट लेन थ्री की प्रीमिसेस हैं। लेन थ्री का एरिया भी सारा जो है वो इस तरफ जो लीनियर पार्क रोड है उसके साथ आता है, और इसके ऑपोजिट साइड पे जहाँ पे लेन टू की प्रीमिसेस बनती हैं वो दोबारा प्रीमिसेस भी स्लोप की तरफ चली जाती हैं, यानी कि डाउन स्लोप है वहाँ पे टॉप से बॉटम बॉटम की तरफ जाते हैं उस तरह स्लोप बनती है। तो ये जो आपको पहाड़ी का बिल्कुल टॉप पॉइंट नज़र आएगा, तो यहाँ पे अगर आपने स्ट्रीट नंबर कंसिडर करना है प्लॉट को रीसेल में बाय करने के लिए, स्ट्रीट नंबर थ्री, फोर, फाइव और सिक्स, इनके मिडल में ना इन स्ट्रीट्स के सेंटर में आपने प्लॉट बाय करना है। राइट पे भी नहीं बाय करना और लेफ्ट पे भी नहीं बाय करना, रीज़न बीइंग कि दोनों साइडों पे स्लोप बनती है, तो इसलिए उस ब्लॉक की इतनी ज़्यादा अच्छी एलिवेशन आपको प्लॉट की नहीं मिलेगी। सेंटर में जो होगा प्लॉट उसकी एलिवेशन इसलिए अच्छी है कि आपको 360 डिग्री में बहुत अच्छा व्यू मिलेगा। मैं आपको 360 डिग्री कहते हैं वो भी एक्सप्लेन करता हूँ यहाँ से कि ये जो एरिया बनता है सेक्टर सी का, इससे इस तरफ आपको सारा खैरीमल रेंज का व्यू मिलता है। चूँकि वेदर क्लियर नहीं है, इस्लामाबाद में स्मोक है, नवंबर का महीना है, सर्दियाँ हैं, तो इसलिए वो एरिया तो भी क्लियर नहीं है, लेकिन इन एनी केस आपको अंडरस्टैंडिंग के लिए कि ये आपको इस तरह सारा व्यू मिलेगा। अगर आप ज़ाहिर सी बात है एक ऊंची जगह पे आपका घर होगा और बिल्डिंग की हाइट ऐड होगी थर्टी सिक्स फीट, तो आपको थ्री सिक्सटी डिग्री में जब ये व्यू मिलेगा तो ऑटोमेटिकली उस प्रॉपर्टी की वर्थ ज़्यादा हो जाती है। जो स्लोप्स होती हैं, स्लोप्स चूँकि कवर कर लेते हैं, जो सामने स्लोप के साथ एलिवेटेड एरिया होता है वो सारा कवर कर लेता है। अब ये आगे उनके मिडल ऑफ स्ट्रीट्स और इस तरफ आपका जो मेन रोड के साथ अगर आपको लेवल प्लॉट चाहिए, बिल्कुल जो प्लेन सिंपल लेवल प्लॉट्स हों, तो आपके इस एरिया के बनते हैं, जहाँ पे आपकी लेन नंबर स्ट्रीट नंबर सिक्स बनती है और सॉरी लेन नंबर थ्री बनती है, और उसके बाद जो लीनियर पार्क फेसिंग प्लॉट्स हैं वो ये वाले प्लॉट्स बनते हैं। तो ये तो बिल्कुल लेवल्ड है, इसमें सर्टन पार्ट में कुछ फिलिंग वाला पार्ट भी शामिल होगा, बट इन जनरल ये सारा एरिया लेवल्ड है। और पीछे जो वो वाटर बॉडी आपको नज़र आ रही है वो सेक्टर सी पे, जहाँ पे बिल्कुल स्टार्ट पे 400ft road आके कनेक्ट होता है। मैं दिखाता हूँ अगर वहाँ से आपको रोड की विजिबिलिटी मिलती हो तो। ये जो ट्रक्स आपको काम करते हुए नज़र आ रहे हैं, इन ट्रक्स ने आके यहाँ पे जिस पॉइंट पे कनेक्ट होना है, जहाँ पे Overseas Central का 400 फुट वाला पार्ट ख़त्म होता है, उसके साथ ही सारा एरिया जो वाटर बॉडी है। सोसाइटी ने मैप उसको पार्क दिखाया हुआ है, लेकिन ये एक वाटर बॉडी है, ज़ाहिर सी बात है इसमें सोसाइटी हो सकता है कल को फिलिंग करके पार्क बना दे या फिर कुछ और भी क्रिएट कर दे, वाटर बॉडी क्रिएट रहने दे। Let's see, ये सोसाइटी की अपनी चॉइस पे है कैसे कैसे कन्वर्ट करते हैं। लेकिन जनरल जो सेक्टर सी है उसकी प्रीमिसेस आपको नज़र आ रही होंगी। ये वाला एरिया आ गया जो 400 फुट, अच्छा जिसके जो 400 फुट रोड वाले जितने प्लॉट हैं उस साइड पे, वो सारे प्लॉट जो है वैसे सी ब्लॉक है, बिल्कुल फजूल प्लॉट हैं। रीज़न बीइंग कि लोकेशन वाइज ठीक है, अच्छे प्लॉट हैं, लेकिन रीज़न बीइंग कि जब वहाँ पे फिलिंग होनी है, ये सारा एरिया जब उन्होंने सोसाइटी ने मिट्टी से भर देना है, तो जिन बंदे ने घर बनाना है यहाँ पे उसको जो पाइलिंग करनी पड़नी है वो कितना एक्सपेंस आएगा उसका। तो दस मरले घर पे अगर लेकर लेट से आपके तीस बत्तीस पाइल्स निकल आते हैं तो आपका पच्चीस तीस लाख तो वहाँ लग जाता है। तो कनाल के घर पे पचास पाइल्स तो निकलेंगे तो चालीस पचास लाख एक्स्ट्रा ही लगना पड़ेगा आपका। तो बेटर इसके बाया प्लॉट का जिसकी एलिवेशन अच्छी हो। मैं हमेशा हर वीडियो में एलिवेशन एलिवेशन जो करता रहता ना, उसका मकसद है मैंने यहाँ पे एक्सपीरियंस किया, मेरे जानने वाले ने यहाँ पे घर बनाया है, क्लाइंट से जाहिर सी बात है, तो उन्हें क्लाइंट में जब इतनी ज़्यादा पाइल्स देखी मैंने मैंने कहा यार कि जितना उसका प्लॉट नहीं था उससे ज़्यादा तो ऊपर खर्चा पाइलिंग का आ गया, तो क्या फ़ायदा। तो ऐसे एरिया में प्लॉट बाय करें जो ऐसा एरिया बनता जो कटिंग बनती हो, यानी सोसाइटी ने मिट्टी ये देखिए यहाँ से काट रहे हैं, ठीक है, तो नीचे ज़मीन फिर भी सख्त है, तो कटिंग वाला एरिया जो होता है ना हमेशा सख्त ज़मीन रहती है। अब ये जो मिट्टी उठाएंगे, मैं एग्जांपल यहाँ दिखाता हूँ, यहाँ से जो मिट्टी उठा के लेके जाते हैं, फॉर एग्जांपल जो फिलिंग वाला पार्ट होता है, जब किसी भी जगह पर जाकर फिल करेंगे तो जाहिर सी बात है कि उस एरिया की जो स्ट्रेंथ है, बेशक जितना भी कॉम्पैक्ट कर लें उसको, उसकी जितनी भी भराई कर लें, जितना भी उसके ऊपर ब्लेड चला लें, मशीन चला लें, लेकिन उसकी कॉम्पैक्शन जो है वो वो स्ट्रेंथ नहीं देती जो नेचुरल लैंड होती है। अल्लाह की ज़मीन अल्लाह ने हज़ारों सालों से बनाई हुई है, तो यहाँ पे ज़मीन जो है वो जो तब से अगर इतने मुश्किल हालात, ज़लज़ले, तूफ़ान सब बर्दाश्त कर गई है, तो जब बिल्डिंग उसे बनेगी तो उसकी स्ट्रेंथ ऑलरेडी इतनी है कि वो सारा कुछ सस्टेन नीचे कर सकती है। वरना आमतौर पे जहाँ पे फिलिंग होती है वो एरिया जो होता है वो हमेशा आपको एक्सपेंसिव क्रिएट करता है। तो प्लॉट खरीदते वक्त इस बात को लाजमी मद्देनज़र रखें। मैंने अभी ओवरसीज़ वेस्ट की जब मैप पे वीडियो बनाई थी तो मैंने उसमें सिर्फ और सिर्फ एलिवेशन एक्सप्लेन की थी, उसके अलावा मैं राइट लेफ्ट कोई बात नहीं की थी, क्यों बाकी सारी बातें इरेलीवेंट है। जब एरिया डेवलप नहीं हुआ, पोजेशनेबल नहीं हुआ, तो जाहिर सी बात है सारा एरिया इरेलीवेंट आ जाता है। जिसमें फिलिंग की एग्जांपल आपको दे रहा था ना, अभी देखें ये जो लीनियर पार्क के साथ वाला एरिया बनता है सारा, ये सारा एरिया फिल्ड अप है, ये नज़र आ रहा है यहाँ पे ना कि डंपर फेंक के मिट्टी डाल के यहाँ पे ना सारा फिल किया हुआ है। अभी इस पर इस तरफ एंड पे हम देख रहे थे, मैं थोड़ा जब बी ब्लॉक की वीडियो देख रहा था, इस तरह भी सारे एरिया में सोसाइटी पीछे जाके ये जो खड्डे बनते हैं इनको भी उसमें मिट्टी डाल के फिल ही करना है, इसकी वो स्ट्रेंथ कभी भी नहीं आ पाएगी, ठीक है। ये जो रोड आपको नज़र आ रही है ये यहाँ से सेक्टर डी बेसिकली स्टार्ट होती है, ये सेक्टर बी के प्रीमिसेस आती हैं। ये जो सेंटर में आपको ये वाला पार्ट नज़र आ रहा है, ये जो रोड है ये सेक्टर बी को और सेक्टर डी को डिवाइड करता है आपस में, ठीक है। इस तरफ आपका लीनियर पार्क है और ये जो ब्रिज आपको पीछे बैक साइड पे नज़र आ रहा होगा, शायद मैं जूम करता हूँ विजिबल हो जाए, ये जो एरिया बनता है ये बेसिकली सेक्टर ए और बी को डिवाइड करता है। ये सारी प्रीमिसेस सारी सेक्टर बी की आ गई और उसके बाद यहाँ से सेक्टर डी की प्रीमिसेस स्टार्ट होती हैं, ए बी डी और उससे आगे जाके फिर सेक्टर एफ आता है। ये सारा एरिया जो है ये सेक्टर डी की प्रीमिसेस में लोकेट करता है। ये लीनियर पार्क रोड आ गया।
अब मैं हाइट थोड़ी सी कम करता हूँ और मैं पॉइंट वाइज आपको जाके पूरे ब्लॉक का ना 360 डिग्री में व्यू देता हूँ कि इस वक्त ब्लॉक में डेवलपमेंट कहाँ पे स्टैंड करती है सेक्टर डी की। सेक्टर डी के बिल्कुल नॉर्मल सा पार्ट है, शुरू का 15% या 10-20% एरिया होगा जो सोसाइटी ने थोड़ा सा आ, काम किया जहाँ पे, बाकी सारे का सारा पार्ट है वो लिटिगेटेड है। और ये जो एरिया आपको नजर आ जहाँ वाटर बॉडी है, ये लीनियर पार्क के दरमियान का एरिया है, तो मेंबर्स को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि उनके प्लॉट पर उस तरह फीलिंग होगी। लेकिन ओवरऑल सेक्टर डी की लैंड की अगर बात की जाए तो मेरा ख्याल है कि बहुत अच्छी लैंड है। रीज़न बीइंग कि ये सारी एरिया जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा एलिवेटेड है, काफ़ी हाइटेड एरिया है, तो इस एरिया में सिर्फ कटिंग होनी है, इसमें सोसाइटी ने फिलिंग का जो पार्ट है वो शामिल नहीं होना। तो जितने भी प्लॉट्स यहाँ पे होंगे उन मेंबर्स को परेशान नहीं होना चाहिए कि हमारे प्लॉट की लैंड कैसी है। हाँ, बहुत सारे मेंबर्स ऐसे हैं जो अभी ओवरसीज़ वेस्ट में ऑलरेडी या तो शिफ्ट कर चुके होंगे या उन्होंने एक्नॉलेजमेंट शीट बनवा चुके होंगे। तो वैसे मेंबर्स मुझसे जब बात करते पूछते थे अक्सर, तो मैं बात करता था कि sector D is far better than any other block. Reason being कि एक तो आपको इंटरचेंज के साथ डायरेक्ट कनेक्टिविटी है इसकी, और इंटरचेंज के साथ कनेक्टिविटी से हट के इसकी मतलब ये जो रोड जाता है लीनियर पार्क सीधा इंटरचेंज कनेक्ट करता है। इस ब्लॉक से आपको बिल्कुल एडजस्टेंट ना यूनिवर्सिटी की प्रीमिसेस मिलती हैं। अभी आज की डेट में उस एरिया की बेशक वैल्यू नहीं है कि यूनिवर्सिटीज़ अभी ज़मीन पर एग्जिस्ट नहीं करती, लेकिन फ्यूचर में जाके इस एरिया की वैल्यू बहुत ज़्यादा होनी है। वो वैल्यू क्यों ज़्यादा होनी है? क्योंकि इस एरिया के साथ आपको जितने, आपको मैं एग्जांपल देता हूँ कि अगर आप चक शहजाद में जाएँ तो अल सैयद एवेन्यू है, उसके अलावा रॉयल एवेन्यू है, वहाँ पे जाके अगर प्रॉपर्टी के रेट्स देखें ना तो रेजिडेंशियल प्लॉट आपको पचास पचास साठ लाख लाख Marla मिलता है। क्यों? क्योंकि साथ यूनिवर्सिटी है, इकरा यूनिवर्सिटी और कॉमसेट यूनिवर्सिटी, तो उनके जितने स्टूडेंट्स हैं उनको रेंटल वैल्यू के लिए हॉस्टल की रिक्वायरमेंट होती है। ज़ाहिर सी बात है चौदह पंद्रह हज़ार स्टूडेंट है वहाँ पे, तो सिर्फ दो यूनिवर्सिटीज़ का, तो उसकी वजह से उन्हें काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे रेंटल वैल्यू मिलती है। Same goes for sector D कि जब फ्यूचर में यहाँ पे अभी आपको पीछे बैकग्राउंड में नज़र आ रहा होगा, अगर मैं जूम करके दिखा सकूँ, ये आपका न्यूटेक का कैंपस है, ये आपको जो बैकग्राउंड में नज़र आ रहा है। न्यूटेक के अलावा यहाँ पे नमल ने भी बनना है, यहाँ पे एनडीयू ने भी आना है, यहाँ पे बाद में आगा खान हॉस्पिटल ने भी आना है। तो यहाँ पे इस तरह बहुत ज़्यादा ऐसे बड़े प्रोजेक्ट्स होंगे वो यहाँ पे आएंगे। उन प्रोजेक्ट्स की वजह से यहाँ पे ज़ाहिर सी बात है कि जो डिमांड होगी वो फॉरएवर होगी, उन डिमांड ने उस डिमांड ने कभी फॉल नहीं करना। ये सेक्टर डी का वो पार्ट आ गया जहाँ से सेक्टर डी और सेक्टर बी आपस में डिवाइड होते हैं, जो मैंने वीडियो के स्टार्ट में एक्सप्लेन किया था काफ़ी एलिवेटेड पॉइंट से। ये वाला पार्ट है, ये डिवीजन से आपको आइडिया होता है कि इससे आगे सेक्टर डी की प्रीमिसेस कैसी हैं। ये एरिया है शुरू का जो थोड़ा सा ब्राउन है, यानी ये लैंड सोसाइटी के पास आज की डेट में मौजूद है। ओवरसीज़ वेस्ट का तो वैसे मैप लॉन्च हुआ है, उसके बारे में हमें आइडिया भी नहीं है कि उसकी लैंड कैसी है, जब उसकी फ्यूचर में डेवलपमेंट स्टार्ट होगी तो हम उसके बारे में तब बात कर पाएंगे। ये एरिया एटलीस्ट ज़मीन पे एग्जिस्ट करता है, आपको पता है कि सेक्टर डी में ये वाला एरिया लिटिगेटेड है, ये वाला नॉन लिटिगेटेड है। तो जिस तरह सोसाइटी की पेस चल रही है capital smart city की, प्रीवियस रिकॉर्ड को भी देखें और आज की डेट को भी देखें तो इन्होंने जो अभी तक डिलीवरी का रेट रखा हुआ है वो ज़मीन प्रोक्योरमेंट करने का काफ़ी अच्छा है। ओवरसीज ईस्ट में पहले सेक्टर के, सेक्टर एल, उसके अलावा सेक्टर आई में लिटिगेशन थी, सेक्टर एच में लिटिगेशन थी, सेक्टर जी में लिटिगेशन थी, सेक्टर ई में लिटिगेशन थी। अभी वहाँ पे सिर्फ सेक्टर जी और पार्शियल सेक्टर एच पे लिटिगेशन बाकी है, बाकी सारी लिटिगेशन क्लियर की जा, की जा चुकी है। सेंट्रल का सिर्फ ये सेक्टर डी बाकी है और इससे आगे जो ये आपको थोड़ी आबादी नज़र आ रही है, ये सेक्टर एफ की प्रीमिसेस के साथ साथ एरिया आता है।
ठीक है, ये वाला एरिया सारा सेक्टर एफ का है। तो यहाँ पे डी और एफ में लिटिगेशन है। ये लीनियर पार्क रोड आ गया, इससे आप इस तरफ देख सकते हैं कि सारा सेक्टर डी है। उस तरफ सेक्टर ई है, वो बैकग्राउंड में आपको गोल्फ कोर्स के अंदर जो मार्की बनी है वो भी नज़र आ रही है। गोल्फ कोर्स का यहाँ से व्यू भी मिल रहा है। और बाकी जो सोसाइटी की एक्सेस है ओवरऑल इन जनरल किसी भी एरिया से अगर आपने इस एरिया में एक्सेस लेनी हो तो काफ़ी ईजी एक्सेस पे सेक्टर डी लोकेट करता है।
Overseas central सेक्टर ई में इस वक्त डेवलपमेंट की सूरत हाल क्या है, इस वीडियो को मैं टेक्निकली तीन पार्ट्स में डिवाइड करूँगा। फर्स्ट पार्ट में स्ट्रीट नंबर वन से लेकर स्ट्रीट नंबर सिक्स तक, जहाँ पर से सेवन मरला के प्लॉट्स हैं और ये सात सात मरला के जो प्लॉट्स हैं इनमें से एक भी प्लॉट अभी तक पोजेशनेबल नहीं है। हाँ, इनमें कोई प्लॉट लिटिगेटेड भी नहीं है, यानी कि तमाम प्लॉट्स की ज़मीन जो है वो सोसाइटी के पास मौजूद है, बट उस पर भी डेवलपमेंट मुकम्मल नहीं हुई, डेवलपमेंट वहाँ पर बाकी है। स्ट्रीट नंबर सिक्स से लेकर स्ट्रीट नंबर सेवनटीन तक जो है वो सोसाइटी के पास प्रॉपरली जो रोड का जो लेआउट प्लान होता है वो बन चुका है और प्रॉपर वहाँ पर अभी कारपेटिंग होना बाकी है। ये जो पार्ट आप देख रहे हैं ये रेक्टेंगुलर पार्क जो है ये सेक्टर स्ट्रीट सिक्स को स्ट्रीट सेवन को आपस में डिवाइड करता है और ये सिक्स कनाल का पार्क है। अब इससे राइट साइड पे देखें या वेस्ट साइड पे देखें इसके तो आपका बनता है सात मरला के प्लॉट्स और इसके लेफ्ट साइड पे जो प्लॉट्स बनते हैं या नॉर्थ साइड पे जो प्लॉट्स बनते हैं वो बनते हैं आपके पाँच मरला के प्लॉट्स। याद रखें पाँच मरला के प्लॉट मेजोरिटी नहीं तो तकरीबन नाइन्टी फाइव परसेंट डेवलप्ड हैं, मेजोरिटी बनते हैं ऑलमोस्ट। सात मरला के जो प्लॉट्स हैं वो बहुत कम हैं जो डेवलप्ड हैं सेक्टर ई के अंदर। इनफैक्ट अगर मैं काउंट करूँ तो शायद एक स्ट्रीट होगी जहाँ पे एक लेन होगी जहाँ पे प्लॉट डेवलप्ड होंगे, street lane four lane five, other than that वहाँ पे प्लॉट्स डेवलप नहीं हैं। ये जो आपको सारी फुटेज नज़र आ रही है पार्क के अपोजिट साइड पे जो पार्क मैं अभी जूम कर रहा हूँ, ये जो पार्क है ये स्ट्रीट सिक्स और स्ट्रीट सेवन का डिवाइडर है और ये इसके अपोजिट साइड पे जितना लैंड बनती है वो तमाम की तमाम लैंड आपकी पाँच सात मरला के प्लॉट्स के लिए रिजर्व्ड है। अगर सात मरला प्लॉट्स की बात करें तो सोसाइटी ने जब यहाँ पे प्लॉट्स बैलेट किए थे तो इसकी लोकेशन को लेकर बहुत सारे लोग सवाल करते थे कि सात मरला के प्लॉट्स कैसे होंगे। तो ओवरऑल सात मरला के प्लॉट्स अगर मैं बात करूँ Overseas Central में जो सबसे अच्छी लोकेशन के प्लॉट्स हैं वो ये वाले प्लॉट्स बनते हैं। रीज़न बीइंग कि एक तरफ से आपका लीनियर पार्क है और एक तरफ से आपके 400 फीट मेन बुलेवर्ड है। वो मैं इस वीडियो के एंड पे आपको सारी उसकी डेवलपमेंट भी बताऊंगा जो थर्ड पार्ट होगा। उसके बाद जो ये सात मरला के प्लॉट्स हैं इनकी अच्छी बात एक ये भी है कि ये सात मरला के प्लॉट जो हैं दोनों साइडों से एक्सेसिबल हैं, यानी कि आप किसी भी स्ट्रीट के किसी भी प्लॉट पे आप घर बनाएं तो आपको ईजिली एक्सेस है लीनियर पार्क का और 400 फुट रोड का। उसके साथ साथ 400 फुट रोड के ऊपर जो हाई राइज कमर्शियल आएंगे उसका थोड़ा सा कॉन होगा, नेगेटिव साइड उसकी आएगी, वो आएगी ये शुरू के प्लॉट्स जो 400 फुट रोड के साथ हैं। जैसे हर स्ट्रीट का जो पहला प्लॉट नंबर वन से लेकर प्लॉट नंबर फोर फाइव तक होंगे जो 400 फुट रोड के साथ साथ एडजस्टेंट होंगे, वहाँ ज़ाहिर सी बात है कि आपको प्राइवेसी डिस्टर्ब होती है, ऊपर अपार्टमेंट्स बनेंगे, हाई राइज बिल्डिंग बनेगी, ग्राउंड प्लस थर्टी की बिल्डिंग है तो एक सैंडविच बन जाएगा बीच में। अदर देन that in plots की लोकेशन की एक पॉजिटिव पॉइंट ये भी है कि लेफ्ट साइड पे जब लीनियर पार्क है तो किसी भी ब्लॉक की किसी भी स्ट्रीट में आप रहते हैं, किसी भी प्लॉट पे आपका घर है तो आपको वॉकिंग डिस्टेंस पे एक बहुत बड़ा पार्क मिलता है, जिस पार्क की जो टोटल रकबा बनता है अराउंड साठ कनाल का रकबा है। साठ कनाल को डिवाइड बाई एट कर लें तो कितने एकड़ का आप पार्क आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पे वो पार्क एग्जिस्ट करता है। उसके साथ साथ दूसरा पार्क जो है इसको तीस कनाल का पार्क है और तीसरा पार्क जो है वो आठ कनाल का पार्क है। तो इस ब्लॉक के अंदर टेक्निकली चार से पाँच पार्क हैं जो इस ब्लॉक को और डी ब्लॉक आपस में डिवाइड करते हैं। एक लीनियर पार्क बड़ा मैंने बता दिया पहले साठ कनाल का, दूसरा लीनियर पार्क मैंने बता दिया ऑलमोस्ट तकरीबन सताईस कनाल का, तीसरा लीनियर पार्क अराउंड साढ़े आठ कनाल का और चौथा जो दो पार्क्स अंदर हैं वो ब्लॉक के अंदर हैं, यानी कि एक साढ़े छः कनाल का पार्क है, दूसरा साढ़े बारह कनाल का पार्क है। ये जो एरिया बनता है यहाँ से सात Marla के प्लॉट्स आगे पाँच Marla की तरफ कन्वर्ट हो जाते हैं। सात Marla की साइड आपने देख ली कि वहाँ पे not even a single plot is developed, वहाँ पे अभी तक सोसाइटी जो है वो अर्थ वर्क कर रही है। पाँच Marla प्लॉट्स की बात करें तो पाँच Marla पे अर्थ वर्क जो है तकरीबन काफ़ी हद तक मुकम्मल हो गया, आपको नज़र आ रहा होगा, मैं जूम करके दिखाता हूँ। ये सीवरेज के जो पाइप्स हैं ये पाँच Marla के प्लॉट्स वाली जो स्ट्रीट्स हैं उन पर डल गए हैं। उसके अलावा स्ट्रीट्स का लेआउट प्लान क्लियर हो गया है। उसके साथ साथ जब स्ट्रीट पे जो वो कहते हैं ना गेड़ा डालना, जो पत्थर डाल के कॉम्पैक्ट करते हैं, वो काम हो गया है। अभी यहाँ पे एसफाल्ट बाकी है और यहाँ पे बहुत सारी स्ट्रीट्स ऐसी जहाँ फुटपाथ भी बन गई है, मैं आगे दिखाता भी हूँ। तो आ, सिर्फ एक कारपेटिंग वाला पार्ट बाकी है यहाँ पे और हॉर्टिकल्चर वाला काम बाकी है। यानी कि हॉर्टिकल्चर से मुराद ये है कि जो सोसाइटी ने पार्क्स के अंदर प्लांटेशन वगैरह करनी है, जो पार्क्स को तैयार करना है और ओवरऑल जो स्ट्रीट्स के अंदर जो दरख्त वगैरह लगाने हैं, जैसे कुछ पार्ट पे आपको छोटे छोटे दरख्त नज़र आ रहे होंगे। ज़ाहिर सी बात है कि यहाँ पे तीन चार साल पाँच साल बाद ये दरख्त बड़े ग्रो कर जाएंगे। ऐसे ही आपको दरख्त ओवरसीज़ ईस्ट में नजर आते थे पहले, बिल्कुल पौधे थे छोटे छोटे, और आज वो दरख्त देख लें अच्छे तनावर दरख्त जो हैं वो बन चुके हैं। चलते हैं जी आगे की तरफ। ये जो आपको अभी मैं स्ट्रीट दिखाता जा रहा हूँ, street seven, street eight, street nine, street ten, street eleven, street twelve, up to street seven से लेकर स्ट्रीट नंबर फोर्टीन तक जो एरिया बनता है, ये सारा एरिया जो क्लियर्ड है। और ये जो पॉइंट आपको नज़र आ रहा है ये 400ft road से एक्सेस पॉइंट है। इसको हम आमतौर पे कहते हैं सेक्टर लिंक रोड। ये पचास फुट वाइड है और इसके दोबारा बाद ना साढ़े बारह कनाल का पार्क है। अब मैंने ब्लॉग के स्टार्ट में, वीडियो के स्टार्ट में बताया था कि यहाँ पे आपको कितने पार्क्स मिलते हैं और बड़े पार्क्स हैं, मतलब छोटे मोटे पार्क्स नहीं हैं। मतलब एक अगर मैं सिक्सटी कनाल को डिवाइड बाई एट करूँ तो सिक्सटी डिवाइड बाई एट आपका बनता है ऑलमोस्ट साढ़े सात एकड़। तो साढ़े सात एकड़ का आपका एक पार्क है जो आपको लेफ्ट साइड पे है। अच्छा, इससे आगे जो बात करें, अब आप स्ट्रीट फोर्टीन से आगे मूव करते हैं अगर, तो स्ट्रीट फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन पे जो प्लॉट्स हैं, स्ट्रीट एटीन तक जो प्लॉट्स हैं वो पाँच Marla के प्लॉट्स हैं। ये जो आपको ये लास्ट जहाँ पे मशीन काम करती हुई नज़र आ रही है, इससे पहले वाली जो स्ट्रीट है, अगर फेसिंग अगर आप करें टुवर्ड्स यानी कि ओवरसीज़ वेस्ट की तरफ फेस करें तो ये पाँच Marla है, इसकी बैक वाले प्लॉट सात Marla के हैं। उससे आगे जो है वो लेन स्टार्ट हो जाती है, लेन फोर है, लेन फाइव है, लेन सिक्स है, उसके साथ आगे फिर लेन सेवन है। ये जो मंदवाल रोड है सेंटर से गुजर रहा, ये पब्लिक रोड है और इस रोड ने यहीं एग्जिस्ट करना है, इस रोड ने यहाँ से मूव नहीं करना। इस रोड के जो ऑपोजिट साइड पे एरिया बनता है सात Marla का, इसके बारे में थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ कि सोसाइटी ने इसको डेवलप तो किया है। अब यहाँ पे एक दरबार भी बनता है, ये टॉप पे आपको जो नज़र आ रहा है। अब दरबार जो है उसके साथ ज़ाहिर सी बात है जब लोग यहाँ पर रिहाइश रखेंगे, किस इंडिविजुअल का दिल करेगा कि वो एक कब्र के साथ उसका घर हो। मतलब इट्स नॉट अबाउट कि मैं वो उस बात पर जा रहा हूँ, बट मैंने अगर पैसे लगाने हैं, सात Marla का प्लॉट मैंने अगर लिया है तो प्लॉट की कीमत तो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट की वन फिफ्थ है शायद, यानी कि पाँचवां हिस्सा बनता है प्लॉट का। जो मैंने ऊपर इतने पैसे लगाने हैं, घर बनाना है, दो ढाई करोड़ तीन करोड़ लगा के मैंने घर जब यहाँ पे बनाना है, अच्छा शानदार घर बनाना है, तो मैं क्यों उस घर को ऐसी जगह बनाऊंगा जहाँ पे साथ एक कब्र हो। तो डेफिनेटली अगर सात Marla के प्लॉट्स यहाँ पे देखा जाए तो वो इतने प्रेफरेबल फ्यूचर में भी नहीं होंगे और आज भी डेट में भी इतने प्रेफरेबल नहीं है। और सोसाइटी की डेवलपमेंट देखें वहाँ पे तो उस एरिया में एटलीस्ट उन्होंने लैंड क्लियर कर दिया। कुछ पार्ट ऐसा है जो अभी तक जिन पर अर्थवर्क होना बाकी है, बाकी पार्ट मोस्टली ऐसा है जो क्लियर हो चुका है। ये राइट साइड पे जो आपको 400 फुट रोड नज़र आ रही है, इसके ऊपर सोसाइटी के इस वाले पार्ट में आठ Marla कमर्शियल आते हैं और फेस बैक साइड पे जो फेसिंग ब्लॉक ई होगा और ब्लॉक एफ होगा वहाँ पे चार Marla के कमर्शियल्स आते हैं और इसके बिल्कुल राइट ऑपोजिट साइड पे सेक्टर G का एरिया आता है। अब मैं आपको थोड़ा सा 400 फुट रोड का विजिट कराता हूँ कि 400 फुट रोड पे अगर आप विजिट करते हैं तो आपको आइडिया हो सकेगा कि इस वक्त शायद जो पाकिस्तान के पास जो जितनी हाउसिंग सोसाइटी हैं उनमें सबसे बड़ा बुलेवर्ड इनके पास है। याद रहे ये जो वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ ये अराउंड 300 फीट से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो उसके बावजूद भी आपको नीचे प्रॉपर हर चीज़ नज़र आएगी। सेंटर में पूरी सोसाइटी के अंदर किसी भी रोड पे देख लें आपको बीआरटी लेन मिलेगी, यानी कि सेंटर में जो दो लेन्स आपको नज़र आ रही हैं बीआरटी लेन है, यहाँ पे मेट्रो लगनी है, कल को यहाँ पे जंगला इंस्टॉल हो जाएगा। अभी आज की डेट में नहीं है, लेकिन फ्यूचर में जाकर सोसाइटी यार सी बात है यहाँ पे प्रॉपर जंगला इंस्टॉल कर देगी। और ये रोड आगे जाके सीधा सेक्टर सी Overseas Central का जो ब्लॉक है वहाँ से मिलता है। और जो राउंड अबाउट आगे आपको नज़र आ रहा है, जो मैं जूम कर रहा हूँ, ये राउंड अबाउट जो है ये सिलिकॉन विलेज के साथ आगे कनेक्ट होता है। और इससे राइट साइड जो रोड जाता है towards ring road, R one road की तरफ जो जाता है, जो Overseas Central का रिंग रोड है, रिंग रोड वेस्ट कहते हैं जिसको, उस रोड की तरफ जो जाता है तो उसका पहले साढ़े तीन सौ फुट विड्थ थी, अब सोसाइटी ने उसको छोटा करके वहाँ पे कमर्शियल्स बना दिए और शायद एक सौ बीस फुट का रोड वहाँ पे कर दिया है। लेट्स सी आगे फ्यूचर में क्या होता है।
सेक्टर एफ में ये जो यहाँ से स्टार्ट होता है पार्ट, ये है basically street one to street number five, ये बेसिकली बारह Marla के प्लॉट्स हैं सारे। और ये जो बारह Marla के प्लॉट्स हैं, इन प्लॉट्स में अभी तक किसी प्लॉट का भी पोजीशन अवेलेबल सोसाइटी के पास नहीं है। सोसाइटी हो सकता है नियर फ्यूचर में इनका पोजीशन ऑफर करे, लेकिन अभी तक जो है इसकी लैंड तो लगता क्लियर है, क्योंकि लैंड जो है किसी एरिया पे ऐसे आपको एज सच लिटिगेशन फील नहीं होती, बट अभी सोसाइटी के पास इसका किसी मेंबर को पोजीशन ऑफर नहीं किया गया। इसकी लोकेशन जो है वो बिल्कुल एडजस्टेंट है with main 400 feet road, और इसके साथ साथ इसकी लोकेशन जो है एक तरह से इंटरचेंज आपके साथ कनेक्टेड है, एक तरह से आपके 400 फीट रोड है। ऑपोजिट साइड पे नॉर्थ साइड पे अगर बात करें तो डॉक्टर्स इनक्लेव है जो अभी चेंज होकर रियल्टर इनक्लेव बन गया है। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात जो डिस्कसेबल है वो ये है कि अभी रियल्टर इनक्लेव में फ्यूचर में सोसाइटी ने अपना जब site office in the first quarter of next year जब यहाँ पे मूव करना है तो रियल्टर्स इनक्लेव या डीलर्स इनक्लेव यहाँ पे मूव करेंगे। जब प्रॉपर्टी इनक्लेव में ये डॉक्टर इनक्लेव का नाम चेंज हो गया, प्रॉपर्टी इनक्लेव हो गया है। अभी यहाँ पे दो ऑफिसेज बन भी रहे हैं जो सोसाइटी के मॉडल ऑफिसेज हैं, और यहाँ पे बाकी ऑफिसेज भी कंस्ट्रक्ट किए जाएंगे। अभी यहाँ पे जब मूव करेंगे तो सेक्टर एफ का जाहिर सी बात है वहाँ से डायरेक्ट व्यू आएगा, डायरेक्ट व्यू बनेगा। तो अगर वो एरिया लिटिगेटेड रहता है तो जाहिर सी बात है कि वहाँ पे उस तरह से अच्छा इंप्रेशन नहीं पड़ेगा जो भी मेंबर्स capital smart city का विजिट करेंगे। तो मेरा ख्याल है कि इसको बहुत जल्दी capital smart city की मैनेजमेंट डेवलप कर लेगी। अभी तक ये लैंड में अगर मैं बात करूँ स्ट्रीट वन की तो मेरे ख्याल में इसमें प्लॉट नंबर
मेरा ख्याल है कि मिड स्ट्रीट से आगे शुरू में जो भी प्लॉट बनते हैं, अगर से जी पंद्रह प्लॉट की स्ट्रीट है या दस प्लॉट की स्ट्रीट है, तो उसमें से आधे प्लॉट ऐसे हैं जो लिटिगेटेड हैं और आधे प्लॉट ऐसे हैं जिनकी लैंड क्लियर्ड है। ये जो आपको अभी एग्जैक्ट दो पार्ट नजर आ रहे हैं, लेफ्ट साइड पे आपको नजर आ रहा है कि प्रॉपर ब्लेड फिरा हुआ है, ये ज़मीन सोसाइटी के पास है। ऊपर जो आपको कुछ बिल्कुल रॉ लैंड नजर आ रही है उस पर बिल्कुल अनटैप्ड लैंड है, यानी कि ये ज़मीन सोसाइटी के पास नहीं है। तो सेक्टर एफ की जो पांच स्ट्रीट्स हैं उनमें से टेक्निकली पांचों स्ट्रीट्स हैं आधी ब्राउन है और आधी रहती हैं। और उसके अलावा जो सात Marla की स्ट्रीट्स हैं जहाँ पे मेन मेंबर्स का कंसर्न होता है, क्योंकि जिन मेंबर्स के सेवन Marla के प्लॉट्स हैं सेक्टर एफ में जो सवाल करते हैं उन मेंबर्स के लिए एक प्रॉब्लम की बात है कि वहाँ पे ज़्यादा लिटिगेशन है। स्ट्रीट सिक्स से ऑनवर्ड अगर बात करें हम स्ट्रीट नंबर ट्वेल्व तक, तो वहाँ पे लिटिगेशन अभी बाकी है। लीनियर पार्क का जो पार्ट है सर्टन पार्ट वो क्लियर्ड है और बाकी पार्ट जो है वो अभी तक बाकी है। अब मैं सेक्टर एफ की प्रॉक्सिमिटी भी आपको दिखा देता हूँ सात Marla वाले प्लॉट्स की, ताकि आपको ईजी अंडरस्टैंडिंग हो सके कि वहाँ पे इस वक्त सिचुएशन क्या है। ये आपको सेक्टर एफ के सात Marla वाले प्लॉट्स की सारी लैंड नज़र आ रही है। ये वाला सारा एरिया अभी सोसाइटी के पास मौजूद नहीं है। प्रॉपर आपको आ, मतलब कह लें कि काश्तकारी तो नहीं, लेकिन खैर कोशिश की गई है यहाँ पे काश्तकारी की, उस तरह की लैंड नज़र आती है। ये पीछे जो आपको कुछ घर नज़र आ रहे हैं, ये ढोक लुंडा मेरा घर है, जो कि ये एक नेबरहुड था, यहाँ पे गांव था पहले, तो उसकी ज़मीन आती है। और ये जो वाटर बॉडी आपको नज़र आ रही है ये नीचे इस तरफ, ये स्ट्रीट सेवन Marla की जो स्ट्रीट जहाँ से स्टार्ट होती है स्ट्रीट नंबर सिक्स, उसके बिल्कुल स्टार्ट में आती है। इससे आगे आप सीक्वेंस में अगर आप देखें लेफ्ट साइड पे, तो आपको सारी लैंड जो सात Marla की है वो नज़र आएगा कि लिटिगेशन में आज की डेट में मौजूद है। अभी तक उसकी लिटिगेशन क्लियर नहीं हो सकी। जब सोसाइटी उसकी लिटिगेशन क्लियर करेगी तो जाहिर सी बात है उसी के बाद मेंबर्स को पोजेशन है। इस सेक्टर के मेम्बरान बड़े बदनसीब हैं, क्योंकि पहले इन्हें सेक्टर एल ओवरसीज ईस्ट में दिए गए थे प्लॉट्स, उनको बाद में शिफ्ट किया गया सेक्टर एफ में। आ, वो प्लॉट जो थे मेंबर को जब मूव किया गया तो उन प्लॉट्स के मूव होने के बाद आज की डेट में देखें तो अभी तक इनको पोजेशन की कोई नियर बाय सिचुएशन नज़र नहीं आती, यानी कि इनका प्लॉट नियर फ्यूचर में बिल्कुल पोजेशन जो है नियर फ्यूचर में नज़र नहीं आता। अब ये जो मैं आपको ये पार्ट दिखा रहा हूँ जहाँ पे कुछ घर और कुछ दरख्त हैं, मैं जूम कर देता हूँ। ये वाला जो पार्ट है यहाँ से लेफ्ट साइड पे अगर हम जाएँ तो ये सारा एरिया जो है ये लीनियर पार्क रोड से आगे वो जो आर वन रोड आ रहा है, रिंग रोड आ रहा है, उस तरफ से रिंग रोड वेस्ट के नाम से उसने आके यहाँ पे कनेक्ट करना है और यहाँ पे आठ Marla कमर्शियल होंगे। और बैक साइड पे ये जो आपको एक बिल्डिंग नज़र आ रही है ये सेक्टर एफ की सबसे ज़्यादा क्लोज प्रॉक्सिमिटी में है, इसका नाम है न्यू टेक यूनिवर्सिटी। अब न्यू टेक यूनिवर्सिटी जो अब यहाँ पे याद रहे कि बहुत सारी सोसाइटीज़ ऐसी हैं जो बीस बीस साल से हैं लेकिन उनके पास यूनिवर्सिटी नहीं है। तो न्यू टेक यूनिवर्सिटी जब यहाँ पे मुकम्मल होगी तो सेक्टर एफ के मेम्बरान को उसका बहुत बेनिफिट पास होगा। तो इन जनरल सेक्टर एफ के मेम्बरान को परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपके प्लॉट जो है वो ऐसी लोकेशन पे आते हैं कि सोसाइटी उन्हें डेवलप करेगी तो सोसाइटी का फेस जो है, जो बेसिकली सोसाइटी का फेस है ये in general in simple term कि सोसाइटी का फेस जो है वो तभी रिवील होगा जब ये प्लॉट्स डेवलप्ड होंगे और इसके अलावा सोसाइटी का फेस उस तरह से प्रॉपरली डेवलप्ड फेस इस्टेब्लिश नहीं होगा जब तक वो प्लॉट डेवलप नहीं होंगे। और ये जहाँ पे मशीन काम करती हुई नज़र आ रही है, ये बेसिकली लीनियर पार्क वाला एरिया बनता है जो सेक्टर एफ स्ट्रीट नंबर फाइव के साथ और स्ट्रीट नंबर सिक्स के दरमियान में आता है। और lane linear park road I think उसका नाम तो नहीं, वो लीनियर पार्क रोड आते हैं यहाँ पे, तो ये उसके साथ वाला एरिया जहाँ मशीन्स काम करती हुई नज़र आ रही हैं। और अपोजिट साइड पे ये सारा प्रॉपर्टी Enclave है और इसमें अभी सोसाइटी यहाँ पे ये आपको नज़र आ रहा होगा जो ऑफिसेज यहाँ पे कंस्ट्रक्ट होंगे, ये वो आपको दो बिल्डिंग्स बनती हुई नज़र आ रही होंगी। एक जो है वो कंटेनर ऑफिस होगा और दूसरा सिंपल प्रॉपर कंक्रीट ऑफिस होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम लोकेशन की बात करें सेक्टर जी की Overseas Central के, तो लोकेशन इसकी बहुत ही प्राइम प्रॉक्सिमिटी में आती है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो आपको स्टार्ट में वीडियो के रोड नज़र आया है, ये ट्वेंटी लेन का रोड है जिसका नाम है मेन बुलेवर्ड, जो capital smart city का मेन बुलेवर्ड है। और इससे जो एक्सेस वन रोड निकल रहा है ये वन एटी फीट रोड यानी टेन लेन का रोड है और ये जाकर कनेक्ट करता है chakri road को। और chakri road के साथ यानी कि जितनी भी वहाँ पे सोसाइटीज़ आएंगी फ्यूचर में तो उन्होंने इसी रोड से कम्यूट करना होगा। ऑपोजिट साइड पे गोल्फ कोर्स है और जो बिल्डिंग आपको नज़र आ रही है वो बेसिकली ये जो बिल्डिंग मैं मार्क करता हूँ, बल्कि जूम कर देता हूँ, ये जो बिल्डिंग आपको नज़र आ रही है ये इस वक्त capital smart city के अंदर मार्की है जो मुकम्मल ऑपरेशनल है और यहाँ पे capital smart city वाले एक इवेंट कर चुके हैं और अभी जो ग्रैंड बैलेट का इवेंट होगा वो भी इसी मार्की में होगा। तो मार्की की प्रॉक्सिमिटी बिल्कुल वॉकिंग डिस्टेंस पे है। उसके साथ साथ मेन बुलेवर्ड आपने वीडियो के स्टार्ट में देख लिया है और मेन बुलेवर्ड का मतलब है कि इंटरचेंज की प्रॉक्सिमिटी वॉकिंग डिस्टेंस पे है। अब बात करते हैं जी एग्जैक्टली स्ट्रीट वाइज की कौन सी स्ट्रीट्स ऐसी हैं जो डेवलप हो चुकी हैं, कौन सी स्ट्रीट्स ऐसी हैं जो अभी तक नॉन डेवलप हैं। राइट now जो स्ट्रीट पे आप फुटेज देख रहे हैं स्क्रीन पे, ये street number eleven to street number seventeen जो है वो वाला पार्ट बनता है। बीच में जो लिटिगेटेड पार्ट है वो भी एक्सप्लेन करूंगा। अभी एंड पे जहाँ भी ये ट्रक मूव कर रहा है ये स्ट्रीट नंबर सेवनटीन पे है, ये स्ट्रीट नंबर सेवनटीन आती है आपकी, इसके पीछे पे स्ट्रीट नंबर सिक्सटीन है, फिर ये आपकी स्ट्रीट नंबर फिफ्टीन आती है और ये स्ट्रीट नंबर फोर्टीन है। इन स्ट्रीट्स पे किसी भी इंडिविजुअल का प्लॉट हो तो अपने प्लॉट का फॉरेन पोजीशन लेके, और स्ट्रीट नंबर थर्टीन बी वन, इन स्ट्रीट्स पे किसी का भी प्लॉट हो तो अपने प्लॉट का पोजीशन लेके वो सोसाइटी से फॉरेन कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं। आपको सोसाइटी की तरफ से अकोमोडेट किया जाए कंस्ट्रक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से, यानी कि जिन मेंबर्स ने कंस्ट्रक्शन स्टार्ट किया सोसाइटी ने उन्हें डेवलपमेंट चार्जेस का वेवियर भी दिया है अप टू सर्टन परसेंटेज। तो ये जो थर्टीन से लेकर सेवनटीन तक स्ट्रीट बनती हैं, इन मेंबर्स के पास ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि अपने प्लॉट्स को, जो रेडी प्लॉट्स हैं इसमें बिल्कुल भी देर मत करें। हाँ, अक्सर लोग इस वीडियो के बारे में बात करेंगे यार सेक्टर जी जो है वो बिल्कुल डिप्रेशन का ब्लॉक था, ये सारा फिलिंग का ब्लॉक था। डजेंट मैटर, पॉइंट is कि आपका प्लॉट ज़मीन पे एग्जिस्ट करता है और आपके प्लॉट की आज की डेट में एग्जिस्टेंस है, वो मौके पे मौजूद है, तो आपका प्लॉट जो है वो रियलिटी है, उसमें वो फाइलों वाला सिस्टम नहीं है कि कभी प्लॉट बनेगा, वो ऐसा कोई चक्कर नहीं है। अब बात करते हैं जो बाकी जो ब्लॉक है सेक्टर जी का, वो उसमें डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है। अब ये जो पार्ट आपको नज़र आ रहा है जहाँ पे आपको ये पहाड़ी सी नज़र आ रही है,
जहाँ पे कमरा भी बना हुआ नज़र आ रहा है, ये सारा पार्ट लिटिगेशन में आता है। और ये स्ट्रीट नंबर 12, 11 इससे पीछे वाली साइड पे जाना शुरू करते हैं तो वो वाली स्ट्रीट्स बनती हैं। अगर हम इस तरफ जाएँ सेक्टर जी के overseas central के, तो ये वाली स्ट्रीट्स नहीं, ये स्टार्ट की स्ट्रीट्स हैं, यानी स्ट्रीट नंबर 1 से लेकर स्ट्रीट नंबर 9 तक जो स्ट्रीट्स आती हैं उन स्ट्रीट्स की फुटेज है। और ये आपके सामने है कि इन स्ट्रीट्स पे भी अभी मोस्टली पार्ट पे, मैं नहीं कहता कि सारे पे, लेकिन मोस्टली पार्ट पे आपको डेवलपमेंट ऑलमोस्ट फाइनल स्टेजेस पे नज़र आती है, जिसकी एग्जांपल ये है कि आपके स्ट्रीट की जो प्रॉपर, ये मैं काफ़ी हाइट से ड्रोन उड़ा रहा हूँ, यानी कि तकरीबन अप्रॉक्सीमेट 300 फीट से, तो आपको आइडिया होगा स्ट्रीट्स काफ़ी छोटी नज़र आ रही हैं, लेकिन ये 40 फीट वाइड स्ट्रीट है, जिसमें तो 20 feet I think carpeted part होता है, 5-5 फुट का फुटपाथ होता है और बाकी घर के सामने ओपन स्पेस होती है। उन स्ट्रीट्स की मुकम्मल डेवलपमेंट जो है वो आपके सामने है। तो सेक्टर जी इन जनरल अगर हम बात करें परसेंटेज वाइज कि कितना डेवलप्ड है, कितना नॉन डेवलप है, कितना एरिया लिटिगेटेड है, तो मैं कहूँगा सेक्टर जी का ना बहुत कम पार्ट है जो लिटिगेटेड है, यानी कि ये वाला पार्ट। अब प्रिसाइसली अगर आप देखें तो स्ट्रीट 7 8 से काम स्टार्ट हो जाता है और आगे ये सारा जो पार्ट आपका आता है ये भी लिटिगेशन में है। और इसकी सोसाइटी के पास अभी आज की date as of twenty eighth of October 2024 society के पास लैंड मौजूद नहीं है। लेकिन मोस्ट प्रॉब्ली ज़ाहिर सी बात है सोसाइटी जब इतने बड़े स्केल पे ऑपरेशंस कर रही होती है तो वो इस तरह की जो निटिग्रिटीज़ होती हैं उनको रिजॉल्व कर लेते हैं। अभी हम बात करें let's say ji, background में आपको गोल्फ कोर्स भी नज़र आ रहा है, खारी मत रेंज के पहाड़ भी नज़र आ रहे हैं और ये आपकी इस तरफ मेन बुलेवर्ड भी है। और मेन बुलेवर्ड जो है इसकी फ्यूचर पॉइंट ऑफ व्यू से, और एक और चीज़ यहाँ से आपको एक और चीज़ का व्यू मिलता है, व्यू उसका इंपॉर्टेंट तो नहीं है लेकिन फ्यूचर पॉइंट ऑफ व्यू से, यूजिबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा इंपॉर्टेंट है, that is this university. और ये आपको बिल्कुल जो बोर्ड्स लगे नज़र आ रहे हैं ये बेसिकली capital smart city का इंटरचेंज है। यूनिवर्सिटी का व्यू इंपॉर्टेंट नहीं है, यूनिवर्सिटी की जो है यूजिबिलिटी इंपॉर्टेंट है और वो इस ब्लॉक के लिए जो है वो बड़ी ईजी एक्सेस पे होगी, इन जनरल इस सेक्टर के लिए ईजी एक्सेस पे होगी, उनमें मेम्बरान को कोई इस हद तक मुश्किलात नहीं होंगी। अगर हम बात करें ऑपोजिट साइड पे, गोल्फ कोर्स वाली साइड पे, तो मेंबर्स को यहाँ पे इसका बेनिफिट ये होगा जितनी गोल्फ कोर्स के अंदर चीज़ें बनेंगी, यानी कि स्टार्ट में ये जो प्लॉट है ये वनीजिया का प्लॉट है जो कि 7 स्टार होटल है जिसमें डांसिंग फाउंटेन भी है और इस तरह की चीज़ें भी हैं, तो इसका मेंबर, इसका बेनिफिट जो पास होगा वो सेक्टर जी के मेंबर्स को होगा। और ये जो रोड है जिस पे भी आपको ये, अ, ट्रैफिक कम्यूट करते हुए नज़र आ रही है, इस रोड ने जाके जब chakri road को कनेक्ट करना है, मैं आपको दिखा देता हूँ, आपको देखें गोल्फ कोर्स कितना क्लोज प्रॉक्सिमिटी में नज़र आ रहा है, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आप जो प्रोडक्ट, और यहाँ प्लॉट्स भी ज़्यादा महंगे नहीं हैं। अगर आप इसमें प्लॉट्स बाइंग में इंटरेस्टेड हो दिए गए नंबर पर रब्ता करें। ये रोड जो है जाके कनेक्टिविटी प्रोवाइड करते हैं with the main chakri road. मैं आपको अभी जूम करके दिखा भी देता हूँ सारा एरिया। तो ये सारा एरिया डेवलप्ड है, इसमें मतलब कोई एक, अ, कह लेंगे ज़रा सा पोर्शन भी लिटिगेटेड नहीं है, तो यहाँ से डायरेक्ट एक्सेस बनती है।
ये रोड जाकर डायरेक्टली गोल्फ कोर्स से अपोजिट साइड पे होती हुई एक ब्रिज को कनेक्ट करती है और ब्रिज से जाके आके ये सारा एरिया जो बनता है, ये जो आपको कुछ घर बने हुए नज़र आ रहे हैं, ये डोम्स और घर, ये बेसिकली chakri road है जो ट्रैफिक वहाँ पे नज़र आ रही है। इतनी दूर से वो क्लियर तो नज़र नहीं आएगा, बट फिर भी जस्ट फॉर द अंडरस्टैंडिंग ये इस वक्त सेक्टर G की इंपॉर्टेंस है लोकेशन की।
So this was it from today. अगर आपको capital smart city या लाहौर smart city में बुकिंग वाले से कुछ मालूमात चाहिए हो तो दिए नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।